नमस्कार दोस्तों ये हार्मोनियम जो आप देख रहे हैं ये प्रिमियम क्वालिटी का 30 मिस्केल चबजर का हार्मोनियम है जिसे हमने बनाया है रोया जी के लिए जोनोंने अपने पिता जी के लिए हार्मोनियम बनाया है उसेन जी है बहुत ही अच्छा बहुत ही मीठा गात और यह देख रहे हैं वीडियो तो जरूर अपने परिवार के साथ इस कुपसुरत इंस्ट्रूमेंट को जोड़ें और सीखें संगीत के लिए बहुत अच्छा और बहुत ही कुपसुरत इंस्ट्रूमेंट है आए इस वीडियो में यह 13 स्केल चंजर का और फोल लाइन बास मेल मेल फीमिल प्रीमियम कॉलिटी का हर्मोनिय में आए इसमें हम इसके आवाज सुनते हैं यह मैंने डी से इसको बजा रहा हूं मैं क्योंकि तानपुरे से मैं डी से रियाज कर रहा था तो डी से ही बजा रहा हूं सुनिये तिल सुन गतारा चंदनी रात में दिल सुन गतारा चंदनी रात में चंद क्या कह गया चंदनी रात में दिल सुन गतारा चंदनी रात में याद आता तो होगा तुम्हें भी कोई जान्द क्या कह गया है चांद नी रात में दिल सुला है ता रहा चांद नी रात में बहुत ही मीठा बजरा है दोस्तों मैंने इसे ही रागे मन छोड़ा और यह हमारे बहुत अच्छी उस्ताज जो कवालिक लिए फेमस है लेकिन उनकी यह के गजल भी बहुत अच्छी दिल सुलगता रहा वह मैंने इस पर गाया और उस्तफते लिखां साब उस्ताद दी कि उन बिनकाप लोड़का निरेगा निरेगा मपा मधपा मधनी दाप तो बहुत अच्छा एक सस्टेन और इसमें आप कोई मिलता है आए इसका हम आपको एक फिनिश्टिंग देखा लात है इसकी रिट्स होगे रख आप देख पाएंगे यह कितना खुब्सूरत हमारा क्राफ्ट मैंसक के साथ हमने आर्मनियम बनाया है देखें दोस्तों दोस्तों के वल इस तरीके से एक कम प्रोडक्शन में ही मेरे कोशिश यह मेरे पैशन का हिस्सा है इसको इतना व्यापार के दिश्टि नहीं देखता मेरे पास आप देखेंगे कोई पांच और दस प्रकार की quality के हार्मोनियम नहीं मिलेंगे एक ही प्रकार के quality पालताना में सबसे premium अन्दता जर्मन और पैरिस रेड का हार्मोनियम में कुशिश करता हूँ कि लोगों को best दे सकूँ अच्छे से अच्छे हार्मोनियम दे सकूँ इसलिए मेरे पास 4-5 quality के हार्म क्या कस्टमाइजेशन है उसके उपर और भीजने का खर्च आप जहां रहते हैं उसको देना पड़ता है लोग प्राइस को लेकर के बहुत कमेंट रहता है तो मैं जस्ट लोगों से आई करता हूँ कि आप मुझे समय मिलता है मैं आपका कॉल पिक कर सकूँ तो मुझे क्या कर सकूँ तो मुझे बहुत कर सकूँ तो मुझे जर। दोस्तों बहुत अच्छा सस्टेन एक जैसा आवाज एक जैसे ट्यूनिंग दोस्तों के वल रीड लगाने से ऐसा नहीं होता कि आपको यही आवाज सभी हार्मोनिय में मिल जाएंगी इसके लिए सभी इसके रेसियो और इसकी जो ट्यूनिंग सबसे बड़ी बात है ट्यून नय जाएगा उतना अच्छा यह हर्मोनियम बनता है तो दोस्तों जरूर हमें कमेंट बॉक्स पर लिखें और यह वीडियो को जाधा जाधा शेयर करें और आप लोग भी अगर इस तरीके का हर्मोनियम चाहती है कंप्लीट हर्मोनियम है दोस्तों चार लाइन का एक बार य